2024 का पहला क्वार्टर Crypto Market के लिए कैसा रहेगा, altseason कब आएगा? पहले तीन माह पर कॉइनबेस और ग्लासनोड की मुश्तरका रिपोर्ट आ गई है। इस क्रिप्टो गाइड में पहले क्वार्टर में होने वाले तमाम अहम इवेंट्स को देखा गया है। इसमें प्रिडिक्शन भी मौजूद हैं और साथ साथ इसमें बहुत सी ऐसी मालूमात भी हैं जो आपके बहुत काम आएंगी। तो फिक्र ना करें, मैंने रिपोर्ट पढ़कर आपके लिए पूरी तफसील निकाल ली है ताकि आपको मुकम्मल ना पढ़ना पड़े। तो मैं हूं अली रेहान, आप देख रहे हैं crypto baba. So let's dive in. Bitcoin की ईटीएफ पर मेरा ख्याल है काफी बात हो चुकी है। अब जो भी होगा आहिस्ता आहिस्ता सामने आ जाएगा। इस वजह से अब मैं इस पर कोई अहम अपडेट होगी तो ही बात करूंगा, क्योंकि बार बार एक इवेंट पर बात करना मुझे खुद भी पसंद नहीं और लोग भी बोर हो जाते हैं। बल्कि मैं बेशतर टाइम लॉन्ग रन चीजों पर ही बात करता हूं। इस वजह से जैसे ही कोई ऐसी रिपोर्ट आती है तो मैं फौरन उसे पढ़ता हूं, क्योंकि ये मुझे मार्केट के बारे में बहुत ज्यादा बेहतर बनाती है। अगर आप क्रिप्टो में हैं तो आप जानते होंगे कि कॉइनबेस अमेरिका की सबसे बड़ी क्रिप्टो एक्सचेंज है, जबकि ग्लासनोड क्रिप्टो डेटा का सबसे बड़ा इदारा है। तो जब ये दोनों मिलते हैं तो धमाल ही होता है। Q1 2024 guide to crypto market Coinbase और ग्लासनोड ने दुनिया के सबसे बड़े इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स के लिए बनाई है, ताकि उन्हें तीन माह में होने वाले मेजर क्रिप्टो इवेंट्स के बारे में बताया जा सके। इन्होंने सबसे ज्यादा काम क्रिप्टो इंडस्ट्री के बुनियादी इंडिकेटर्स पर किया है, जो उनके मुताबिक तेजी से बेहतर हो रहे हैं। इस रिपोर्ट के आथर्स का ख्याल है कि जैसे जैसे इथेरियम की प्राइस बढ़ेगी वैसे वैसे ऑल्ट कॉइन्स का सीजन आएगा, क्योंकि एक तरफ Bitcoin अपनी प्राइस रेंज मुस्तहकम करेगा तो दूसरी तरफ altseason में ट्रेडर्स बहुत ज्यादा पैसा कमाएंगे। इसके लिए इन्होंने मुख्तलिफ मैट्रिक्स इस्तेमाल किए हैं। इनके मुताबिक नए यूजर्स, लिक्विडिटी और वीसी फंडिंग तेजी से क्रिप्टो सेक्टर में बढ़ रही है। ये अगले चंद महीनों में 2021 से भी ज्यादा हो जाएगी, क्योंकि मुसलसल फंडिंग रेट में इजाफा हो रहा है और अगर ये ऐसे ही रहा तो अगले आठ माह तक हम मुसलसल आल्ट कॉइन्स में प्रॉफिट देखेंगे। इसके साथ साथ इनका ख्याल है कि डॉट एवलांचे समेत कई लेयर वन ब्लॉक चेन्स फरवरी के दरमियान में जाकर मजीद बेहतर परफॉर्म करेंगी, क्योंकि इनकी अपग्रेड्स आ रही हैं। रिपोर्ट का ख्याल है कि Bitcoin का पहले तीन महीने में सबसे अहम इवेंट स्पॉट ईटीएफ था जो हो चुका है। उसके नताइज या डेटा को देखकर किसी नतीजे पर पहुंचने के लिए अब थोड़ा वक्त चाहिए, इस वजह से अभी इस पर कोई ज्यादा बात मुमकिन नहीं। लेकिन इनका ख्याल है कि Bitcoin का अप्रैल में सबसे अहम इवेंट होगा, क्योंकि हाविंग हो रही है, जिसके बाद ही हमेशा Bitcoin का बुल रन शुरू होता है। इस वजह से इस वक्त तमाम नजरें Bitcoin हाविंग पर हैं। जैसे ही ये इवेंट होगा तो एक बार फिर Bitcoin के गिर्द इंतहाई बुलिश सेंटीमेंट बनने लगेंगे, जो फिर एक साल से ज्यादा अरसे तक कायम रहेंगे। इस दौरान जैसे जैसे वक्त गुजरेगा, बुल रन के आखिर तक लोगों के सेंटीमेंट मजीद बुलिश होंगे।
इसके बाद रिपोर्ट में इथेरियम पर भी बहुत ज्यादा बात की गई है। ऑथर्स का ख्याल है कि पहले क्वार्टर में इथेरियम की कैनकुन अपडेट हो रही है, जिससे इसकी सिक्योरिटी और स्केलेबिलिटी पर काफी असर पड़ेगा, बल्कि ये ज्यादा बेहतर होगी। प्रोटो डैंक श्रेडिंग से बीकन चेन पर मौजूद डेटा स्टोरेज की कैपेसिटी में भी इजाफा होगा, जिससे स्पीड भी बेहतर होगी। आप सोच रहे होंगे कि मैंने अभी कौन सा लफ्ज बोला है, तो भाई ये है प्रोटो डैंक श्रेडिंग। पहले इथेरियम में सिर्फ श्रेडिंग होती थी, जिसमें इथेरियम ब्लॉकचेन पर मौजूद गैर जरूरी डेटा को जाया कर दिया जाता था। अब ये एक नई किस्म है जिसमें प्रोटो डैंक श्रेडिंग कहते हैं। इसमें बहुत से डेटा को जाया करने के साथ स्पेस बनाने के लिए दूसरे सर्वर्स पर मुंतकिल किया जाएगा। जैसे आपके फोन में स्पेस भर जाए तो इसके लिए आप डेटा खत्म करते हैं या डिलीट करते हैं, लेकिन जब ब्लॉकचेन से डेटा जाया होता है तो इसका मतलब है कि आप बहुत सी ट्रांजैक्शन का रिकॉर्ड खत्म कर रहे हैं, तो इसका मतलब है कि आपकी ब्लॉकचेन पर तमाम रिकॉर्ड मौजूद नहीं। तो इस वजह से इथेरियम पर काफी तनकीद भी होती है। एक ये भी वजह है जिस पर यह कहा जाता है कि ये मुकम्मल तौर पर डिसेंट्रलाइज नहीं। खैर, ये एक टेक्निकल बहस है, आपको इस वजह से बता दी ताकि आपको ये मामला पता हो, बस इस वजह से। बाकी इस मामले का रिपोर्ट से कोई तल्लुक नहीं, बल्कि रिपोर्ट तो इसे इंतहाई बुलिश इवेंट समझती है, क्योंकि इससे इथेरियम की स्पीड तेज होगी। कॉइनबेस रिपोर्ट के ऑथर्स के ख्याल है कि इस वक्त इन्वेस्टर्स तमाम ब्लॉकचेन्स को इंतहाई बारीक बीनी से स्टडी कर रहे हैं। वो इनकी एक एक चीज पर गौर कर रहे हैं ताकि इनके टोकन्स खरीद कर एक लंबी इन्वेस्टमेंट की जा सके। अगर आप देखें तो क्रिप्टो की डेरिवेटिव मार्केट्स और ओपन इंटरेस्ट में भी मुसलसल इजाफा हो रहा है, जिससे साबित होता है कि मार्केट में वॉल्यूम मौजूद है और ये मुसलसल बढ़ भी रहा है। इस वॉल्यूम की वजह से क्रिप्टो की पूरी स्पेस को फायदा होता है। जिन टोकन में ज्यादा सप्लाई मौजूद ना भी हो तो भी उनसे कैश आउट होना आसान होता है, जिससे क्रिप्टो एक्सपोजर में खतरा कम हो जाता है। रिपोर्ट हमें यह भी वाज़ेह तौर पर बताती है कि अगले साल के मिड तक क्रिप्टो मार्केट इंतहाई वॉलेटाइल रहेगी। इसमें बहुत ज्यादा प्रॉफिट्स का इम्कान है। Bitcoin बुल रन में हो तो उसके नतीजे में पूरी मार्केट में बहुत ज्यादा पैसा मौजूद होता है, जिसकी वजह से इंतहाई घटिया कॉइन्स भी बढ़ते रहते हैं, लेकिन फिर ये हमेशा के लिए खत्म हो जाते हैं। इस वजह से रिपोर्ट के ऑथर्स का ख्याल है कि इन्वेस्टर्स को सबसे पहले किसी भी टोकन पर पोजीशन लेने से पहले अच्छी तरह रिसर्च कर लेनी चाहिए। इन्वेस्टमेंट का कोई भी फैसला सोशल मीडिया, कम्युनिटी एक्टिविटी या इन्फ्लुएंसर्स की तादाद को देखकर नहीं करना चाहिए, वरना इससे बहुत ज्यादा नुकसान हो सकता है, क्योंकि तमाम सोशल मीडिया एक्टिविटी और इन्फ्लुएंसिंग बहुत ज्यादा खतरनाक काम है, जिसमें लोगों को इंतहाई घटिया कॉइन बेचे जा रहे हैं।
कॉइन बेस और ग्लास नोड की रिपोर्ट के मुताबिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स को एक लॉन्ग टर्म अप्रोच के साथ ही मार्केट में आना चाहिए और उन्हें 2030 को मद्देनजर रखकर इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए, क्योंकि अगर ऐसी अप्रोच ना हुई तो स्टॉक मार्केट्स में छह फीसद लॉस बहुत बड़ा तसव्वुर किया जाता है, जबकि क्रिप्टो में यह आम सी बात है। इस वजह से अगर इन्वेस्टर्स की सोच लॉन्ग टर्म नहीं होगी तो वो किसी भी तौर पर क्रिप्टो मार्केट में सर्वाइव नहीं कर सकेंगे। कॉइन बेस रिपोर्ट का एक ख्याल यह भी है कि इथेरियम की वजह से जल्द ही ऑल्ट कॉइन्स अपना रन शुरू कर देंगे, जो एक फुल फ्लेज altseason होगा। मैं ये बात इस वजह से दोहरा रहा हूं ताकि आपको पता हो कि क्या होने जा रहा है। जो लोग इस वक्त ये शोर मचा रहे हैं कि बुल रन कभी नहीं आएगा, मार्केट खत्म हो गई है, बाइनांस तबाह होने वाला है, ये रिपोर्ट उन सब के लिए एक वेकअप कॉल है कि यार लोगों को गुमराह ना करो, प्लीज ज्यादा से ज्यादा वक्त अच्छे कामों में लगाओ। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, हो सके तो घंटी बजा दे करें ताकि आपको वीडियो अपलोड होते ही नोटिफिकेशन आ जाए, वरना वीडियो कब आई और कब गई हो सकता है आपको पता ना लगे। जैसे पिछले दिनों में मैंने और टाइमिंग्स के ऊपर अपनी वीडियोस अपलोड की हैं, तो इसलिए ये भी जरूरी है। इसके अलावा आप एक्स पर भी मुझसे राब्ता कर सकते हैं, वहां मेरे डीएम ओपन है, आप बराह रास्त मुझसे कुछ पूछना चाहें मैं उसका जवाब देने की कोशिश करता हूं। अगर किसी वजह से आप डीएम नहीं कर पाते तो फॉलो करेंगे तो मैं फॉलो बैक कर देता हूं, उससे भी आपके लिए डीएम ओपन हो जाते हैं। बाकी कमेंट में आपकी राय का इंतजार रहेगा कि आप इस रिपोर्ट को किस तरह से देखते हैं। क्या ग्लास नोड और कॉइन बेस की रिपोर्ट वाकई ही कुछ मायने रखती है आपके लिए, या दूसरे सोशल मीडिया के इन्फ्लुएंसर्स और क्रिप्टो कम्युनिटी की जो एक्टिविटीज हैं आप उन्हीं को ज़्यादा फॉलो करते हैं? तो सॉलिड कंटेंट भी देखते रहें, सॉलिड रिपोर्ट्स भी देखते रहें। तो ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत शुक्रिया।